Hello student, welcome back. तो आज जो हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं surface integral, हम लोग पिछले लेक्चर्स में कुछ क्वेश्चन डिस्कस किए थे, उसी के आगे हम लोग surface integral के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। स्क्रीन पर हमारे पास क्वेश्चन है, क्या है questions? Surface integral over the surfaces F vector dot n cap ds, where F vector आपके पास गिवन है कि z I cap plus x j cap minus का 3 y square z k cap and S is the surface of the cylinder. Cylinder की इक्वेशंस क्या है? X square plus y square which is equal to a square, along with the basis included in the first octant between z is equal to 0 and z is equal to b। अब इन्होंने क्या बात किया है, पहली बात तो यहाँ पर है कि फर्स्ट ऑक्टेंट की बात किया है, ठीक है, और किससे आपके पास बेसिस जो है along the with the basis included in the first octant between किससे है, z is equal to 0 और z is equal to b है, ठीक है। अब जरा इसका हम लोग 3D बनाते देखते हैं, इसका ग्राफ कुछ इस तरह से होगा। सबसे पहले हमें क्या चाहिए, एक्स वाई और जेड प्लेन चाहिए। तो ये आपके पास जेड एक्सिस हो गया, ये आपके पास एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस, ठीक है। अब यहाँ पर नॉर्मली हम लोग ये क्या बनाएंगे, सिलेंडर बनाएंगे। तो सिलेंडर कुछ बेसिकली हम लोग ऐसा बनाएंगे। लो, मैंने एक जनरल सिलेंडर कुछ ऐसा बना दिया। फिर इन्होंने क्या किया है, इन्होंने यहाँ पे इंक्लूड कर दिया कि इंक्लूडेड फर्स्ट ऑक्टेंट को ही हमें लेना और z is equal to 0 और z is equal to b। तो z is equal to b मान लीजिए कुछ ये हो गया, लो ये z is equal to b हो गया। Z is equal to 0 से हमें लेना, इसका मतलब यहाँ तक नीचे वाला तो हमें लेना ही नहीं है, हटा दो, ये हो गया, ठीक है। सिलेंडर की इक्वेशन ये z is equal to 0 हो गया। इस सिलेंडर की इक्वेशंस क्या है, x square y square which is equal to a square, ठीक है। चले अब जरा समझने की कोशिश करते हैं कि मान लीजिए हमारे पास एक क्या है, कोई एक सिलेंडर है कुछ इस तरह से। मान लीजिए हमारे पास ये कोई एक सिलेंडर हमने बनाया, ठीक है, ये सिलेंडर है और इस सिलेंडर को अगर हम ऐसे कट करते हैं तो कुछ ये हमें इस तरह से, देखिए आपके पास ये सिलेंडर कुछ ऐसा है और इसको हम ऐसे कट करेंगे। हमें क्या चाहिए, हमें फर्स्ट ऑप्शन, मान लीजिए आपके पास इधर वाई एक्सिस है, इधर एक्स एक्सिस है और ऊपर यहाँ पर जेड एक्सिस है। तो हमें क्या करना, फर्स्ट ऑक्टेंट मतलब इधर ऊपर वाला लेना है। तो कुछ ये आपको इस तरह से इंटरफेस नज़र आएगा, देखिए कुछ ऐसा आपको फिगर्स।
ये वाई एक्सिस है और ये जेड एक्सिस है और एक्स एक्सिस है। तो आपको कुछ ऐसा ही नज़र आएगा। आप जस्ट इमेजिन करोगे तो आपको ऐसा ही कुछ मिलेगा, ये कुछ ऐसा आपको दिखेगा, ठीक है। तो ये फर्स्ट ऑक्टेंट को मैंने ले लिया, ये z is equal to 0 हो गया और ये z is equal to इधर b है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑक्टेंट हमें लेना है, मतलब इसको अब हम रिमूव कर सकते हैं, तो इसको मैं रफ कर देता हूँ, ठीक है। चलिए अपन आगे बढ़ते हैं। फिर अब क्या करना है, इस यहाँ पर ये z is equal to 0, इसकी इक्वेशंस क्या है, x square plus y square which is equal to a square है। यहाँ पर आपके पास तीन बन गए हैं और वो कौन कौन से तीन बने हैं उसको समझते हैं। तो सबसे पहला यहाँ पर आप करोगे क्या, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आपको दिखेगा तो आपको बेसिकली यहाँ पर अप्रोच करना है। यहाँ पर आपको तीन surface है, मान लीजिए S1 surface है और इसको चाहो तो आप S2 surface ले लो और इसको आप S3 surface ले लो, <coughs> सॉरी S1 surface, S2 surface और S3 surface. यहाँ पर आपके पास तीन सरफेसेस हैं। अब यहाँ पर मैं पिछले क्वेश्चंस के जैसा नहीं, इसमें थोड़ा सा कुछ नयापन बताने की कोशिश करेंगे। हम यहाँ पर करेंगे क्या, एक surface यहाँ पर स्मॉल ds choose करेंगे। यह हमने क्या लिया, यहाँ पर स्मॉल ds choose किया, तो ये बेसिकली आपके पास क्या है, स्मॉल, ये क्या होगा, स्मॉल dz होगा। और इसको हमने प्रोजेक्ट किया XY plane पर, तो जब हम इसको प्रोजेक्ट करेंगे तो बेसिकली कुछ ये ऐसा आपको दिखेगा, ठीक है। तो ये जो है एंगल है, ये जो एंगल यहाँ पर बन रहा है ये क्या है, angle small ds d theta है। ये क्या है, स्मॉल डी थीटा एंगल है। और यहाँ पर जो आपके पास रेडियस है वो क्या है, क्योंकि रेडियस यहाँ से हमें मिलेगा, क्या मिलेगा रेडियस, सिलेंडर की रेडियस जो है वो क्या है, ए है, सॉरी, ठीक है। तो ये ए हो गया। अब हमें यहाँ पर अगर इसका हम बोले कि सर इसका हमें आर्क लेंथ बताइए, तो इसका आर्क लेंथ क्या होगा, ये आर्क जो है ये बहुत ही स्मॉल है, बिल्कुल छोटा सा, तो ये आपके पास क्या होगा, ए इंटू डी थीटा होगा, ठीक है, क्या होगा, ए इंटू डी थीटा होगा। तो हम आपसे पूछेंगे सर अगर हमें ds पता करना है तो आप बताओगे सर ये जो ds होगा a d z d theta होगा। क्या होगा, a d z d theta होगा। Are you sure यहाँ तक आपको समझ में आया होगा? ठीक है, यस या नो। तो ये जो था ये यही तो है ए डी थीटा। तो ये आपके पास यहाँ से क्या निकला था, ए डी थीटा। तो d d A d z d theta हो जाएगा। ds क्या होगा, A d z d theta. ठीक है, अब हम क्या करेंगे, S1 surface हमें टोटल चाहिए ना, तो हमें कुछ ऐसा होगा F vector dot n cap d s which is equal to surface S1 F vector dot n cap d S1 plus surface S2 F vector dot n cap d S2 plus surface S3 F vector dot n cap d S3, यही तो होगा। तो सबसे पहले हम लोग surface S1 की बात कर रहे हैं, तो S1 surface में हमें यहाँ से देखिए अपन क्या करते हैं, फॉर S1 के लिए हम लोग बात कर रहे हैं surface S1 के लिए, तो S1 F vector dot n cap d S1। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, हमें यहाँ पर एन कैप की ज़रूरत पड़ेगी। अब एन कैप के लिए हमने आपको बताया था कि जो एन कैप होता है वो क्या होता है, del S upon modulus of del S होता है। ठीक है, अब जो ये डेल एस है, ये डेल क्या है, ऑपरेटर का काम कर रहा है। और डेल होता क्या है, बेसिकली डेल जो होता है वो होता है del by del x i cap plus del upon del y j cap plus del upon del z k cap. Yes या नो, यही तो होता है, ऑपरेटर का काम करता है। अब हमें चाहिए सर surface. अब surface कैसे चूज करें, मेन टास्क आता है कि सर surface कैसे चूज करें। तो surface के लिए हम क्या कर सकते हैं, तो ये कि यहाँ पर इन्होंने बोला है कि फर्स्ट ऑक्टेंट, तो फर्स्ट ऑक्टेंट में surface तो यही है। अब बात आती है सर ए स्क्वायर को इधर लाएं, ये surface है। अब देखिए surface की बात कर रहे हैं तो surface क्या है, x square plus y square है ना। अब बात है कि सर इसको इधर लाएं या इन दोनों को इधर ले जाएं, किसको नेगेटिव करें। तो देखिए यहाँ से जब आप यहाँ पर प्रोजेक्शंस करोगे, मान लीजिए आप प्रोजेक्शंस कर रहे हो, फर्स्ट ऑक्टेंट की बात करोगे तो फर्स्ट ऑक्टेंट में बेसिकली दोनों ही पॉजिटिव होंगे। जब आप फर्स्ट ऑक्टेंट में प्रोजेक्शंस करोगे तो ये पूरा का पूरा फर्स्ट ऑक्टेंट में ये दोनों के दोनों एक्स और वाई दोनों पॉजिटिव होंगे। इसका मतलब है कि जब अगर ये दोनों पॉजिटिव होंगे तो बेसिकली आपके पास क्या आएगा, हमें इस ए स्क्वायर को नेगेटिव करना पड़ेगा, ये दोनों पॉजिटिव ही होंगे क्योंकि फर्स्ट ऑक्टेंट में क्या होगा, एक्स और वाई दोनों पॉजिटिव हैं। ठीक है, तो सो यहाँ से हमें ये माइनस का ए स्क्वायर ही करना पड़ेगा।
surface भी चूज हो गया। अब डेल एस चाहिए, तो डेल एस क्या आ जाएगा आपके पास, डेल एस हो जाएगा यहाँ से 2x i cap 2 x i cap 2 i j cap, ये तो कांस्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ से एन कैप निकालोगे तो क्या आएगा, 2 x i cap 2 i j cap upon under root of 4 x square plus का 4 y square. 4 common करोगे तो 2 बाहर अपने पास आएगा, तो एन कैप आएगा x i cap y j cap upon under root of x square plus का वाई स्क्वायर। हमने एन कैप भी फाइंड आउट कर दिया। एफ वेक्टर आपके पास गिवन है, ये है एफ वेक्टर। एफ वेक्टर अपन इधर लिख देते हैं, कुछ ये है कि z i cap plus x j cap minus का 3 y square z k cap, यही है। सो लाइक this. अब आप देखिए <coughs> सॉरी, एन कैप जो है एफ वेक्टर के साथ डॉट प्रोडक्ट करना है, तो हमारे पास एक्स आई कैप और जे है के वाला तो यहाँ पर कंपोनेंट है ही नहीं के कैप का, तो सो ये बेसिकली यहाँ से क्या आ जाएगा, देखिए अपन कर लेते हैं, तो ये डबल इंटीग्रेशंस पर कन्वर्ट हो गया। ये क्या हुआ, बेसिकली डीएस को हमने डबल इंटीग्रेशंस पर कन्वर्ट किया या नहीं किया, किया। तो F vector dot n cap करना है, तो एफ वेक्टर जेड, ये आपके पास यहाँ से क्या आएगा, जेड एक्स आ गया, फिर वाई है इसके साथ आएगा तो प्लस का एक्स वाई आएगा, ठीक है, क्या आएगा, एक्स वाई आएगा, और ये तो जीरो हो जाएगा, अपान में क्या आएगा, under root of x square plus y square, ठीक है। अब यहाँ पर surface जो आपने लिया है ये होगा, S1 surface के लिए यही तो होगा, तो ए आएगा डी जेड डी थीटा। अब बात करते हैं कि सर यहाँ पर जेड और थीटा ही रहना चाहिए, ना तो यहाँ पर एक्स आना चाहिए और ना ही यहाँ पर वाई आना चाहिए। तो अब इसको करते क्या है, इसको पोलर में बनाते हैं। तो पोलर में बनाने के लिए यहाँ पर रेडियस आपके पास क्या है, ए है। क्या रेडियस है, ए रेडियस की है, इसकी रेडियस क्या है, ए है। तो हम क्या करते हैं यहाँ पर इसको पोलर में बनाते हैं। तो थीटा अगर हम लोग यहाँ पर एक्स वाई प्लेन की बात करें तो बेसिकली ये 0 से पाई बाई 2 ही रन कर रहा है, थीटा 0 से पाई बाई 2 रन करेगा। आप इसको कन्वर्ट कर सकते हो। तो डबल इंटीग्रेशंस ये जेड तो रहेगा और यहाँ से आ जाएगा बेसिकली क्या आएगा, यहाँ पर इसकी वैल्यू रखोगे x square plus y square which is equal to a square, तो यहाँ से ए आएगा, तो 1 बाई ए आप बाहर लिख सकते हो, ठीक है। और यहाँ से क्या आएगा, जेड तो रहेगा और यहाँ से ए कॉस थीटा हो जाएगा जहाँ पर आर होता था, है ना। और यहाँ पर क्या हो जाएगा, a cos theta a sine theta, मतलब a square sine theta cos theta, ठीक है। इसको अपन रफ कर लेते हैं इधर, ठीक है। देखिए अपन आगे बढ़ते हैं, क्या होगा फिर। देखिए मैंने इसको 1 अपन ए को बाहर किया और z तो यहाँ रहेगा, तो z a cos theta plus a square sine theta cos theta, ठीक है, और यहाँ से क्या रहेगा into a d z d theta. देखिए पहले डी जेड है तो जेड आपके पास कहाँ से जाएगा, जेड 0 से बी तक रन करेगा, 0 से बी तक जाएगा, और थीटा कहाँ से रन करेगा, 0 से पाई बाय 2, 0 से टोटल 0 से पाई बाय 2 ही रन करेगा, ठीक है। <coughs> ओके, सो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। इसी को अब हम लोगों को क्या करना है, इसी को आप सॉल्व कर लो, आपको आंसर मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ से आपके पास क्या आएगा, ये 1 बाई ए आप इसको बाहर लेकर चलो या फिर आप इसको कट ही कर लो, इस वाले ए से इस वाले ए को कट कर दो, ठीक है। तो ए तो हट गया। पहले आप क्या करो यहाँ से इंटीग्रेशंस, अब इस फिगर को अभी अपन रफ कर देते हैं, ठीक है, अभी फिर से बना लेंगे, ज़रूरत पड़ेगी तो। आइए अपन आगे, which is equal to double integrations. देखिए यहाँ से z a cos theta d z d theta plus double integrations a square बाहर कर सकते हो, और यहाँ पर आप, हाँ ठीक है, देखिए यहाँ से क्या हुआ, ठीक है, ए हमने यहाँ से कट कर दिया ओवरऑल जो कि कॉमन था, यहाँ से z a cos theta d z d theta, यहाँ से क्या आया a square sine theta cos theta d z d theta. Limit कहाँ से कहाँ है, जेड की लिमिट जेड 0 से बी रन कर रहा है और थीटा 0 से पाई बाय 2 रन कर रहा है, जेड 0 से बी और थीटा 0 से पाई बाय 2 रन कर रहा है, ठीक है। अब इसी को अपन इंटीग्रेट करना है। देखिए आपके पास यहाँ से क्या होगा, जेड स्क्वायर बाई 2 होगा तो बी बाई 2 आ जाएगा, ये आपके पास ए बाहर हो जाएगा, तो जेड स्क्वायर बाई 2, तो ए को आप बाहर कर लो तो ए रहेगा और यहाँ से बी स्क्वायर बाई 2 आएगा, ठीक है, क्या हुआ देखिए कांस्टेंट था, मैंने एक बाहर यहाँ से z का integration z square by b limit करोगे तो बी स्क्वायर बाई 2। फिर यहाँ पर क्या है, इंटीग्रेशन 0 से pi by 2 theta equal to 0 से पाई बाई 2 और क्या बचा कॉस थीटा डी थीटा। फिर अगला आपके पास क्या है, ए स्क्वायर डी जेड का करोगे तो आपके पास ओनली जेड आएगा, लिमिट लगाओगे तो बी आएगा। तो ए स्क्वायर बी थीटा की लिमिट 0 से pi by 2 sine theta cos theta d theta. ठीक है, अब आप क्या करोगे, यहाँ पर गामा बीटा इस पर लगा दो, इसको तो डायरेक्ट इंटीग्रेट करोगे, कास का इंटीग्रेशन साइन आ जाएगा, तो a b square by 2 और यहाँ से साइन थीटा आएगा और थीटा 0 से पाई बाई 2 रन करेगा, प्लस ए स्क्वायर बी यहाँ पर आप लगाओगे तो क्या होगा आपके पास, गामा
जैसे टाइम पे पड़ गए तो वही चल रहा है।
1 यहाँ पर है, यहाँ पर भी 1 है,
नहीं, लाइफ के लिए पैसा लेना रहती है।
1 प्लस 1 2 हो जाएगा, तो 2 बाई 2 1 हो जाएगा, फिर 1 अपान
लेकिन कल जब देखे थे तो वो चीज कल वाला आज वाला कल देख।
तो 1 1 2, ठीक है 2,
हाँ, वही बात।
देखिए 2 हो गया और 2 फिर ऐड होगा फार्मूले से। फार्मूला कुछ ये होता है p plus 1 by 2 gamma q plus 1 by 2 upon 2 gamma p plus का q plus का
नहीं रहे तो काल देखी sir.
gamma p plus 1 by 2 gamma q plus 1 by 2 upon 2 gamma p plus का q plus का 2 बाई 2 होता है। तो देखिए यहाँ से 1 प्लस 1 2 बाई 2 1, फिर 1 और ये 2 फार्मूले से p plus Q मतलब 4 बाई 2 मीन्स 2, ठीक है, यही आएगा। अब आप इसको सिंप्लीफाई कर लो ज़रा, यहाँ पर लिमिट लगाओगे तो बेसिकली 1 आ जाएगा, तो a b square by 2 और यहाँ से आ गया ए स्क्वायर बी, ये इसकी गामा 2 की वैल्यू 1 हो जाएगी बाई 2, ठीक है, ओके। क्या हो गया आपके पास a b square by 2 a square b by 2। तो यहाँ से आप चाहो तो a b by 2 common करोगे तो आपको यहाँ से बी आएगा, यहाँ से ए आएगा, तो ए प्लस बी मिल जाएगा। क्या आएगा आपके पास a b by 2 times a plus b. तो आपके पास एक तो मिला किस surface के लिए, S1 surface के लिए। तो S1 surface के लिए हमें क्या मिला, देखिए फॉर S1, अब इधर वाला पोर्शन रफ करते हैं।
S1 surface का आपको वैल्यूज मिली है। अब आप इसको इधर नोट कर दीजिए। देखिए इसकी क्या वैल्यूज आई है S1 surface के लिए, यहाँ पर अपन लिख देते हैं AB by 2 times A plus AB। अब आपको किस surface की बात करना है, S2 surface के लिए। तो फॉर S2, तो S2 surface की अगर हम बात करें तो फिगर कुछ आपके पास ऐसा था,
बोल दो सेकंड हमको भी।
ये y axis है, ये z axis है और ये x axis है।
अंकल जी हमको भी नौकरी करना था कोई।
ये आपके पास z is equal to 0 था, ये z is equal to b था, ठीक है, और ये z b है और z 0 है, और ये इसकी इक्वेशंस क्या थी, x square plus y square which is equal to a square था, ठीक है। और ये S1 surface था और ये S3 surface था और ये S2 surface था, ठीक है। अब ज़रा समझते हैं फॉर S2 surface के लिए। तो S2 surface के लिए जब अपन बात करेंगे तो बेसिकली आपके पास होगा क्या, यहाँ पर S2 F vector dot n cap d S2 की बात करेंगे। अब देखिए आपके पास F vector ये है। अब यहाँ पर जो S2 surface में आप देखोगे तो जो नॉर्मल वेक्टर आएगा वो क्या होगा, नीचे की ओर आएगा, माइनस के कैप आएगा। क्या आएगा यहाँ पर S2 के लिए, जो यहाँ पर n cap आएगा वो माइनस का के कैप मिलेगा। तो जब आप F vector dot n cap करोगे तो यहाँ से यही वाला मिलेगा, इधर का ये जीरो हो जाएगा। तो क्या मिला आपको यहाँ से, यहाँ से मिल गया, ठीक है। इसको आप डबल इंटीग्रेशन में कन्वर्ट कर लो। एफ वेक्टर क्या आ गया, 3y square Z, क्या आया, 3y square Z. फिर आप ये देखिए एक्स वाई प्लेन में है तो आप एक्स वाई प्लेन के लिए ही बात कर लो, एक्स वाई प्लेन, ठीक है। तो एक्स वाई प्लेन में क्या होगा आपके पास, ये dx dy होगा upon modulus of n cap dot k cap होगा। तो ये क्या होगा, -1 आएगा, मॉडुलस ले लोगे तो एन कैप क्या है, माइनस का k cap dot k cap करना है, है ना, यही तो होता है। चले अब जरा समझते हैं इसको। 3y square z d x d y, ये 1 हो जाएगा बेसिकली। अब देखिए इस z यहाँ पर x और y की लिमिट चाहिए, यहाँ पर z है, इसका मतलब ये जो S2 surface में z क्या है, 0 है, जैसे यहाँ रखोगे तो 0 मिल जाएगा। आंसर S2 के लिए 0 हो जाएगा, तो प्लस का 0। अब S3 के लिए हम लोग बात कर लेते हैं, तो इधर वाला रफ कर लेते हैं।
अब फॉर S3 surface की बात करते हैं, ठीक है, इसको भी रफ कर लेते हैं। तो S3 surface में आपके पास क्या आएगा फॉर S3, तो S3 surface के लिए क्या होगा, F vector dot n cap d S3 which is equal to, अब देखिए एफ वेक्टर यहाँ पर आप S3 surface पर जब देखोगे इसका जो नॉर्मल वेक्टर होगा वो एन कैप क्या होगा, के कैप आएगा। इसके लिए जो नॉर्मल वेक्टर, इसके लिए नॉर्मल वेक्टर हमने क्या निकाला था, surface से निकाला था। इसका नॉर्मल वेक्टर नीचे की ओर जा रहा है और इसका सारा सारा ऊपर जाएगा, ऊपर की ओर जाएगा, ठीक है। तो देखिए जब यहाँ पर करोगे तो क्या आएगा, माइनस में 3y² Z आएगा। क्या आएगा, माइनस का 3y² Z आएगा, ठीक है। फिर आप क्या करोगे, इसको भी आप एक्स वाई प्लेन पर प्रोजेक्ट कर दोगे। तो जैसे आप इसको एक्स वाई प्लेन पर प्रोजेक्ट करोगे तो ये भी आपके पास dx dy हो जाएगा upon modulus of k cap और डॉट के कैप रहेगा, तो ये बेसिकली 1 ही हो जाएगा, यहाँ डबल इंटीग्रेशन। अब चलिए अपन आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और आगे। अब आपको करना क्या है, यहाँ से डबल इंटीग्रेशन माइनस का 3y² z dx dy, क्या आया, माइनस का 3y² z। देखिए ये बेसिकली 1 हो गया। अब आपको सिंप्लीफाई करना है, तो जैसे अपन सिंप्लीफाई करोगे आपको यहाँ से रिजल्ट्स मिल जाएगा। अब z के स्थान पर चूँकि हमें x और y चाहिए, z तो चाहिए नहीं, तो z को हटा देना है। तो z यहाँ पर क्या है, b है, तो b रख दो। तो माइनस का 3 डबल इंटीग्रेशंस, यहाँ पर b को भी आप बाहर लिख लो, तो क्या आ गया, y² dx dy। अब आप इसको इंटीग्रेट कर लो, तो क्या आ गया, माइनस का 3b double integration, आपके पास यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आप चाहो तो लिमिट लिख सकते हो S3 की। यहाँ पर क्या करोगे, r cos theta r sine theta ले लो, r square sine square theta into r d r d theta, क्या आएगा, d r d theta, ठीक है। अब सो लाइक this, यहाँ पर आर की लिमिट क्या होगी, आर 0 से कहाँ तक जाएगा, ए तक जाएगा, और थीटा अपना कहाँ से रन करेगा, 0 से पाई बाई 2 तक ही रन करेगा। सॉरी, यहाँ पर जब आप इसको एक्स वाई प्लेन पर प्रोजेक्ट करोगे तो आपके पास ये कहाँ रन करेगा, थीटा 0 से पाई बाई 2 तक ही रन करेगा।
ठीक है। तो थीटा 0 से पाई बाई 2 रन करा दो। अब आप इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो बेसिकली आपके पास यहाँ से क्या आ जाएगा, जैसे आप इसको सिंप्लीफाई करिए are cube हो जाएगा और इंटीग्रेशन करोगे तो आर की पावर 4/4 आएगा, मतलब यहाँ से आएगा माइनस का 3b ए की पावर 4/4 आ गया, और यहाँ से क्या आ गया थीटा 0 से pi by 2 sine square theta d। Gamma beta लगा दो, गामा बीटा जैसे लगाओगे तो ये आ जाएगा माइनस का 3 ए की पावर 4b by 4, और ये हो जाएगा gamma 1 by 2 gamma 3 by 2 upon 2 gamma, यहाँ पर देखिए 2 और 2 तो गामा 2, 4 बाई 2 मतलब 2, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, देखिए क्या आता है, माइनस का 3 ए की पावर 4 b by 4 into यहाँ से gamma 1 by 2 root pi into 1 by 2 root pi, और ये क्या आ जाएगा बेसिकली 2 रहेगा, तो पाई बाई 4 यहाँ से आया, क्या आया पाई बाई 4, तो माइनस का 3a minus का 3a की power 4b by 4 into pi by 4। तो आंसर क्या आ गया, माइनस का 3a की पावर 4b by 16 पाई। तो ये आपके पास आंसर इसका आ गया। अब आप इसके स्थान पर इसको आप ले आकर के रख दो, तो जैसे आप इसको रखोगे, क्या रखोगे, माइनस में आएगा S3 वाला, तो माइनस का 3 ए की पावर 4b pi by 16, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो गया। तो थोड़ा सा और इसको सिंपल कर लेते हैं, फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चंस की बात करेंगे। तो देखिए क्या आएगा यहाँ से, ये क्या है अपने पास a b by 2 a plus b minus का 3 ए की पावर 4b pi by 16। तो इस क्वेश्चन का जो टोटल surface हो गया, F vector integral surface integral क्या आया, F surface integral F vector dot n cap d s which is equal to a b by 2 times a plus b minus का ए 3 टाइम्स ए की पावर 4 b pi by 16। तो ये इसका क्या हो गया, आंसर हो गया। तो नोट कर लीजिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि evaluate surface integral over the surface S F vector dot n cap d s, where F vector जो है आपके पास वाई आई कैप प्लस का 2 x j cap minus का 2 k cap and S is the surface of the plane 2x plus y which is equal to 4 in the first octant cut off by the plane z is equal to 4। Z is equal to 4 जो है वो उसको क्या कर रही है, कट कर रही है, ठीक है। तो देखिए ये प्लेन है, अगर इसको 2D में देखें, थोड़ा सा अप्रोच करते हैं, क्या है आपके पास ये 2x plus y which is equal to 4 है। तो 4 को डिवाइड करोगे तो x by 2 plus y by 4 which is equal to 1 आएगा। और इसको अपन ड्रा करोगे x axis y axis, x axis पर कट पॉइंट 2, 0, y axis पर कट पॉइंट 0, 4, इन दोनों का आप मिला दो लाइक this. ये आपको एक लाइन दिख रही है, एक लाइन दिख रही है, बट अगर आप यहीं पे जेड एक्सिस लगा दो इधर, आपको ये प्लेन नज़र आने लगेगा कुछ इस तरह से। ये आपको कुछ ऐसा एक प्लेन दिखेगा, ऐसे देखिए अपन, ऐसे एक प्लेन दिखेगा, ठीक है। और इन्होंने क्या कहा है कि प्लेन जो है वो किससे कट कर रहा है, cut off by the plane z is equal to 4, उसको कट कर दे रहा है। तो अगर 3D में देखें तो कुछ इसको हम लोग ऐसा इमेजिनेशंस कर पाएंगे। ये आपके पास वाई एक्सिस है, इधर अपने पास जेड एक्सिस है और ये एक्स एक्सिस है, ठीक है। तो देखिए एक्स वाई प्लेन में आपके पास ये क्या था, एक्स और वाई में क्या था, एक लाइन थी, तो कुछ मान लीजिए ऐसा था, ठीक है। अब आप z is equal to 4 पर लाओगे तो कुछ ये ऐसा दिखेगा, ठीक है। इसको थोड़ा सा और अपन बढ़ा लेते हैं,
हेलो। कब लगाओ? 40 मिनट बाद लगाओ। 40 मिनट बाद लगाओ।
कुछ आपको ये ऐसा प्लेन नजर आएगा। देखिए आप z is equal to ये क्या है, z is equal to 4 है, उसको क्या कर रहा है, 4 कट कर रहा है। तो मान लीजिए आपके पास कोई एक ऐसा प्लेन है और उसको z is equal to 4 cut कर रहा है, तो जब वो कट करेगा तो कुछ इस शेप में नज़र आएगा, ठीक है। थोड़ा सा एग्जैक्ट नहीं है फिगर, ठीक है। तो कुछ ऐसा आपको नज़र आएगा। अब आप इसी surface का, एस surface का क्या निकालना है, surface integral फाइंड आउट करना है। तो देखिए इसका surface integral कैसे अपन फाइंड आउट करेंगे। तो आपके पास क्या होगा, ये वेक्टर, ये क्या है आपके पास surface integral F vector dot n cap ds है, ठीक है। सो लाइक this आप क्या करो, इसको डबल इंटीग्रेशन, यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, ये जेड एक्सिस था, ठीक है, तो वाई जेड प्लेन में इसका प्रोजेक्शंस कर देंगे। तो वाई जेड प्लेन में अगर आप इसका प्रोजेक्शंस कर रहे हो वाई जेड प्लेन पर, तो आपके पास ये क्या होगा, F vector dot n cap, F vector dot n cap d y d z upon modulus of n cap, यहाँ पर जो नहीं होगा आई कैप आएगा, ठीक है। सो लाइक this. अब आपको एन कैप की ज़रूरत है, तो एन कैप आप कैसे फाइंड आउट करोगे, तो एन कैप के लिए आपको surface चाहिए। तो surface आपके पास कुछ ये है, यह है आपके पास surface, ठीक है, प्लेन है, ठीक है। तो लाइक this आपके पास ये है 2x plus y which is equal to 4 है। अब आप इसको देखिए, यहाँ पर वाई जेड प्लेन पर जब आप प्रोजेक्ट करोगे दोनों ही पॉजिटिव होंगे, ठीक है, वाई जेड प्लेन पर दोनों ही पॉजिटिव होंगे, इसका मतलब इसको आपको इधर लाना पड़ेगा। तो 2x plus y minus 4 which is equal to 0, ठीक है, ये होगा surface. चलिए अब आप यहाँ से डेल एस निकालोगे तो क्या आएगा, 2 i cap plus j cap, और अगर एन कैप निकालोगे तो 2 i cap plus j cap upon 4 और 1 5, तो अंडर रूट 5 आ जाएगा। एन कैप हो गया। एफ वेक्टर आपके पास है, डॉट प्रोडक्ट कर देते हैं। तो जैसे अपन डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो क्या आएगा, देखिए आपके पास आई कैप है, जे कैप है, ये आई कैप है तो यहाँ से आ जाएगा 2y, और यहाँ से जे कैप है तो प्लस का 2x, ये के कैप है ही नहीं, अपान अंडर रूट 5, ठीक है, dy dz। N cap ये है, डॉट आई कैप करोगे तो 2 अपान रूट 5 आएगा, मॉड में तो पॉजिटिव रहेगा, ठीक है, तो इससे ये कट जाएगा, आपको क्या मिलेगा यहाँ से, ये कुछ आ जाएगा, 2 से 2 भी कैंसिल आउट होगा तो y plus x आ जाएगा और dy dz आएगा। हमें यहाँ पर y और z चाहिए, x की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। जब x की रिक्वायरमेंट नहीं है तो x को हमें हटाना पड़ेगा। और surface क्या था आपके पास, यही था, surface क्या है 2x plus y which is equal to 4। तो यहाँ से आप x की अगर वैल्यू निकालोगे तो x क्या आ जाएगा यहाँ से 4 माइनस का y, तो x हो जाएगा 4 माइनस y by 2, ये x हो जाएगा। अब आप x की वैल्यू ला करके यहाँ पर रख दो तो क्या हो जाएगा यहाँ पर y और प्लस का 4 माइनस का y by 2 और dy dz, ठीक है। अब इधर फिगर अपन देख लेते हैं, थोड़ा सा इसको रफ कर लेते हैं, ठीक है। अब बात करना है कि लिमिट क्या होगी, तो लिमिट के लिए अपन देखो अगर 2D में देखें तो 2D में भी मैंने बनाया था कि ये क्या था 0, 4 था और ये अपने पास 2, 0 था। इसके इक्वेशंस क्या थी, 2x plus y which is equal to 4 था, ठीक है। ये x axis है और ये अपने पास y axis है। हमें किसकी लिमिट चाहिए, हमें y और z की लिमिट चाहिए। तो y अपना कहाँ से कहाँ तक रन कर रहा है, y 0 से 4 रन कर रहा है, तो 0 से 4, y is equal to 0 से 4 लिमिट हो गई। Z की लिमिट आप यहाँ से देख लो, जब आप इसको प्रोजेक्ट करोगे तो z कहाँ 0 से 4 जाएगा, तो z भी 0 से 4 ही रन करेगा। अब आप इसको सिंप्लीफाई करो और इंटीग्रेट कर दो, आंसर आ जाएगा। तो क्या आ गया अपने पास, LCM करोगे तो इधर 2y आ जाएगा और प्लस का 4 माइनस का y और बाई 2, ठीक है। फिर d by d z, y 0 से 4, z 0 से 4, ठीक है। सो लाइक this यहाँ से शिफ्ट करोगे तो आपके पास कितना आएगा, ये y plus 4 by 2 और dy d z क्या आएगा, dy d z आएगा। फिर हम लोग इसको और आगे इंटीग्रेट करेंगे तो और आगे अपन इंटीग्रेट करोगे तो क्या आ जाएगा, 1/2 को बाहर लिख सकते हो, z sorry y 0 से 4, z 0 से 4, ठीक है। तो y का इंटीग्रेशन आप कर लो, फिर 4 का कर लो, तो अलग अलग चाहो तो कर सकते हो अपन। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, इसको आप ऐसा कर लो, तो ये हो गया आपके पास y dy dz, ठीक है, लिमिट 0 से 4 और ये भी 0 से 4 ही है, ठीक है। फिर plus double integration 4 dy dz, ये भी 0 से 4 ही है, ठीक है। चलो अब अपन इसको सॉल्व कर लेते हैं, इधर खराब कर लेते हैं। तो देखिए अपने पास क्या आएगा, इसका करेंगे तो y² by 2 आएगा, ठीक है। 1/2 कॉमन चल रहा है तो 1/2 y² by 2 का करोगे तो 4 लिमिट होगी, 4 स्क्वायर बाई 2, और dz का करोगे यहाँ पर z का क्या हो जाएगा, 4 ही आएगा, ठीक है। तो 4 स्क्वायर बाई 2 इंटू 4 आ जाएगा। इसका करोगे तो आपके पास ये 4 ऑलरेडी है यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ से इसका भी 4 आएगा, ये 4 बाहर कर सकते हो, इसका भी 4, इसका भी 4, तो इसको चाहो तो कट कर सकते हो, ये 2 आ जाएगा, y square by 2 into 4, ठीक है। और उधर ये क्या हो गया, 4 इंटू 4 इंटू 4, 3 टाइम हो जाएगा। और इसको सॉल्व कर लो तो 16 32 और 64 कितना आ जाएगा इसको सॉल्व करने पर, 6 और 9 इंटू 1/2 48। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा 48 होगा। नोट कर लीजिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि evaluate close integration over the surfaces x square plus y square ds where S is the surface of the cone z square which is equal to x square plus y square bounded by the z is equal to 0 and z is equal to 3 से क्या है, बाउंडेड है। तो कोन हम लोग जानते हैं बेसिकली कोन होता कैसे है, कुछ इस तरह से होता है। यहाँ पर 3D है, ये आपके पास y है, ये z है और ये आपके पास x है। तो कोण हम लोग जानते हैं कुछ ऐसा बनेगा। ये नीचे हमें लेना नहीं है, क्यों नहीं लेना है, क्योंकि वो z equal to 0 की बात किया है और z equal to 3 से क्या है, बाउंडेड है। तो आपके पास ये S1 surface है और ये आपके पास S2 surface है। अब सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर S1, यहाँ पर इसकी इक्वेशंस क्या है, इसकी इक्वेशन है आपके पास z square which is equal to x square plus y square, ठीक है। अब surface सबसे पहले S2 surface निकाल लेते हैं, फिर S1 surface की बात करते हैं। फॉर S2 surface, ठीक है, तो क्या होगा यहाँ पर देखिए F vector dot n cap directly इन्होंने दे दिया है। ये क्या है आपके पास, F vector dot n cap already given है, ठीक है। तो आपको क्या चाहिए फॉर S2 surface के लिए, F vector dot n cap ds2, हम लोग S2 surface की बात कर रहे हैं, तो एक्स वाई इस सारे यहाँ पर इसका क्या होगा, जो एन कैप होगा यूनिट नॉर्मल वेक्टर, यहाँ पर क्या आएगा, के कैप आएगा फॉर S2 surface के लिए, ठीक है। तो फॉर S2 surface के लिए ये आएगा। तो यहाँ पर देखिए ये बेसिकली हमारे पास क्या होगा, ये तो आपके पास F vector dot n cap already given है, तो double integration x square plus y square, और जब हम लोग इसको एक्स वाई प्लेन पर प्रोजेक्ट करेंगे पूरा एक सर्किल बन जाएगा, ठीक है। Upon modulus of n cap क्या होगा, के कैप होगा इंटू के कैप, तो बेसिकली ये क्या होगा, k cap dot k cap हो जाएगा, ठीक है। So like this double integration ये आ गया x square plus y square d x d y. अब देखिए आप क्या करोगे, इसको पोलर में बना लो, पोलर में बनाओगे तो आप करोगे क्या, यहाँ पर देखिए यहाँ पर ये क्या होगा, x square plus y square, तो यहाँ से आपके पास क्या होगा, इसको अपन पोलर में बनाते हैं तो क्या होगा, इसके स्थान पर रखेंगे r cos theta r sine theta लेंगे, तो बेसिकली क्या हो जाएगा, r square cos square theta plus r square sine square theta, है ना, r d r d theta. चले अब जब एक सर्किल बनेगा, कंप्लीट सर्किल बनेगा, जब आप इसको एक्स वाई प्लेन पर इस सारे पॉइंट्स को एक्स वाई प्लेन पर प्रोजेक्ट करोगे, सारे के सारे पॉइंट सर्किल में लाई कर जाएंगे, तो थीटा इसका 0 से 2 पाई लाई करेगा, और जो आपके पास इसका रेडियस होगा ये क्या होगा, x square plus y square which is equal to 3 का स्क्वायर, तो 3 रेडियस की सर्किल आएगी। तो आर जो रन करेगा वो 0 से 3 रन करेगा, थीटा जो रन करेगा 0 से 2 पाई रन करेगा। अब चाहो तो आप आर स्क्वायर कॉमन कर लो, बस यहाँ से सॉल्व हो जाएगा, वो 1 हो जाएगा। तो आर 0 से 3 रन कर रहा है और थीटा 0 से 2 पाई, यहाँ से क्या आ जाएगा, आर स्क्वायर आ जाएगा, ये आर है, d r d theta, r cube हो गया, डायरेक्टली आप लिख लो आर क्यूब. इंटीग्रेट करोगे तो आर की पावर 4/4 आएगा, इसकी लिमिट रख दो। तो जैसे अपन यहाँ पर लिमिट रखेंगे देखिए क्या आएगा, कुछ आ जाएगा थीटा 0 से 2 पाई और ये आर की पावर 4/4 3 लिमिट रख दो तो 3 की पावर 4/4 हो गया और यहाँ से डी थीटा, ठीक है। तो ये हो जाएगा 81/4 और इंटू 2 पाई, ये 2 से कट गया 81 पाई बाई 2। तो फॉर S2 surface के लिए हमने वैल्यूज़ निकाला। S2 surface के लिए हमें क्या वैल्यू आई 81 पाई बाई 2, ठीक है। अब हमें S1 surface की बात करना है तो इसकी वैल्यू अपन लिख देते हैं, क्या आया है इसके लिए 81 पाई बाई 2 आया है फॉर S1 surface. ये अपना S1 surface. अब इस surface को जब हम लोग XY plane पर प्रोजेक्ट करेंगे, ये भी पूरा का पूरा सर्किल पर लाई कर जाएगा, इसके हर एक पॉइंट सर्किल पर लाई कर जाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ से हमें surface चूज करना है, कौन सा surface आएगा। तो इसके लिए जो surface चूज करोगे, चूंकि जेड क्या है नेगेटिव डायरेक्शन पे, के क्या सारा का सारा नेगेटिव जा रहा है, इसका मतलब जेड स्क्वायर को इधर शिफ्ट करना पड़ेगा। तो x square y square minus का जेड स्क्वायर आएगा। यहाँ से डेल एस निकालोगे तो क्या आ जाएगा 2xi cap 2yj cap minus का 2z k cap. तो यहाँ से अगर एन कैप निकालेंगे तो बेसिकली आप सॉल्व कर लेना x y cap y j cap z k cap, चूँकि 4 होगा, 4 कॉमन करेंगे तो कट जाएगा, तो यहाँ से आ जाएगा x square y square z square, ये एन कैप निकल गया। F vector dot n cap already given है for S1, F vector dot n cap ds1। तो इसको डबल इंटीग्रेशन पर कन्वर्ट करेंगे, है ना। तो क्या आ गया, F vector dot n cap basically क्या है, x square plus y square है। एक्स वाई प्लेन पर प्रोजेक्ट कर रहे हो तो एक्स वाई प्लेन पर प्रोजेक्ट करोगे तो यहाँ पर डी एक्स डी वाई आएगा, ठीक है। D x d y upon n cap dot k cap होगा। तो एन कैप ये है और के कैप के साथ डॉट प्रोडक्ट करोगे तो माइनस का जेड आएगा upon under root of x square y square z square, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ से ये आएगा। अब देखिए इसको आगे हम लोग सिंप्लीफाई करते हैं, तो मॉडुलस लोगे तो ये आ जाएगा कि आपके पास यहाँ पर भी F vector dot n cap, ठीक है। तो क्या आ गया यहाँ से z upon x square plus y square plus z square under root में, ठीक है। सो लाइक this, और आगे सॉल्व करते हैं तो डबल इंटीग्रेशंस ये ऊपर शिफ्ट हो जाएगा, x square y square under root of x square y square z square upon z d x d y, ठीक है। So like this, Which is equal to double integrations. अब देखिए यहाँ से एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर की वैल्यू क्या है, जेड स्क्वायर है, रख दो इस surface में, इस surface में, ठीक है। तो यहाँ पर जेड स्क्वायर रखोगे, एक जेड स्क्वायर ऑलरेडी है, 2z square होगा तो √2 बाहर हो जाएगा, यहाँ से जेड निकलेगा, ये क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, है ना। ये आपके पास क्या है, इसको आप ऐसे ही रहने दो, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और ये z upon z d x d y, इससे कट गया, यहाँ से आ गया √2 double integration x square y square d x d y। अभी इसकी वैल्यू हमने निकाला था डक। अब यहाँ पर ये चूँकि सर्किल में प्रोजेक्ट हुआ है, पूरा का पूरा सर्किल में लाई करेगा, तो रेडियस आप इसको चाहो तो पोलर में बना सकते हो। तो बेसिकली क्या आएगा, √2 डबल इंटीग्रेशन, ये आ जाएगा आर स्क्वायर, यहाँ से आएगा r d r d theta, r 0 से 3 लाई करेगा, थीटा 0 से 2 पाई। तो इसकी जो कंप्लीट अभी वैल्यू निकाला था यही था वैल्यू। तो ये क्या होगा, √2 इंटू 81 पाई बाय 2, ठीक है। अब दोनों को सम कर लेते हैं, तो दोनों को जैसे अपन सम करेंगे आपको आंसर मिल जाएगा। देखिए क्या आएगा, close integration over the surfaces x square plus y square d s which is equal to, ये आपके पास पहला वाला है तो 81 पाई √2 अपान 2 प्लस का 81 पाई बाय 2, कॉमन कर लो 81 पाई बाय 2, यहाँ से आएगा √2 प्लस 1, तो इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आज से अपना vector calculus will be finish. Thank you, bye bye, take care.